रामगर जीले के प्रखन मांडू के अंतरगर गाउगर गाली के टोला पंचकीरिया में अब तक सड़क नहीं होने की कारण ग्रामीनों को, इस्कूली बच्चों को, शिक्षकों को बहुत ही समस्याओं का सामना करना पढ़ रहा है मैं बसंती सुरिन और ये है मेरा समुदाय आपको कितनी दूरी ताय करने पड़ती है इसकूल आने के लिए तो यहां तक आने के लिए रोड अच्छा है या यहां तक आने के लिए रोड एकदम ही खराब है, आते आते के लिए गिर भी जाते हैं, रास्ता एकदम सही नहीं, गड़ा काफी है, गाली चड़ने में बहुत दिकत होती है कहिए कि इस जुग में मतलब सबसे अंधेर गाओं यही है कि यहां पर आज ते लिए रास्ता नहीं बना तो कोई ऐसा घटना घटा है अब तक रोड खराब होने के वज़े से कोई गिर गया है, किसी का एक्सरेल या फिर आप गिरे हैं नहीं हम चार पर गिरे हैं और जैसा यहां के रास्ता देखने गाड़ी चड़ने लेग नहीं है अब जैसे बोलते हैं यहां बरसाथ के दिन में अगर किसी का बिमारी हो जाता है अरह एक दम पाने लोगी चड़ाने का एथ तो यहां तो डैक्टर आना तो दुभर की बात है अब बहुत दिक्गत होता है यहां के हर बरसाथ में आद्मी मर जाता है इलाज के अभा में कोई डैक्टर पोँच ही नहीं पता है समय पर इलाज नहीं पता है आपको क्या लगता है कि अब तक रास्ता क्यों नहीं बन पाया है? किसकी लापरवाई है? मैंने ये वीडियो इसले बनाया क्योंकि पंचकिर्य गाव में सडक नहीं होने के कारण ग्रामीनों को बहुत सारी कठिनायों का सामना करना पड़ रहा है समस्या तब और भी बढ़ जाती है जब लोगों को बीमारी का सामना करना पड़ता है बीमारी की हालत में उनको अस्पता ले जाने के लिए उन्हें बहुत ही दिक्कत हो जाती है मैं आप समी वीडियो देखने वालों से अपील करती हूँ कि प्रखन मांडू के प्रखन विकास पदादिकारी जैकुमार राम को उनके कॉंटाक नमबर 8084-383406 पर कॉल कर इस समस्या से आउगत कराया है ताकि पंचकिर्या गाह में जल से जल सड़क बन सके मैं बसंती सुरेन जारखन की रामगर जीले से इंडिया अनहट के लिए